नमस्कार विदर्व की बात विकेवी नियूस के दो पहर के प्राइन टाइम में आपका स्वागत है आप रुप करते हैं आज के हेडलाइन्स पर नागपुर में 25 और 26 जुन को होगी जलापुर्थी प्रभावित कनान जल शुद्धी करन पाइपलाइन में लिकेश दुरुस्ती कारिय के चलते रहेगा 30 घंडे का शट डाउन नागपुर जिली में एक ही दिन में 42,000 लोगों को कोरोना का टिका टिका करन कार्यकरम को लेकर नागरिकों में भारी उत्सा हाँ और पती की दिर्खायू की कामना को लेकर सुहाग अनोने की वट सावित्री की पूजा और अब कबरे विस्तार से नागपुर जिले के कनान जलशुती करन केंद्र की पाइपलाइन में चार जगा बड़े लिके जोनी की बात सामने आई है जिसके मरमत कारिय के चलते 25 और 26 जून को नागपुर में 30 घंटे का शटडाउन यानि जलापुर्ती खंडित रहने वाली है नागपुर महानगर पालिका के अंतरगत आने वाले आशिनगर जोन, नहरुनगर जोन, लकडगन जोन और सतरंजी पुरा जोन नगर वासियों के लिए एक महत्वपुर्ण सूचना है दिनांग 25 और 26 जून को कनहान की जल वाहिनी के मरम्मत का कारिय शुरू होने वाला है, जिसके कारण 30 घंटे का शटडाउन किया जाएगा शहर को जलापुर्ती करने वाले औरेंज सिटी वाटर द्वारा बताया गया है कि कनहान से नागपूर आने वाले 1300 MLD और 900 MLD पाइपलाइन में चार लिकेज है जिसके मरम्मत का कारिय किया जाएगा, जिसके कारण 4 जोन में जलापुर्ती प्रभावित होगी यही नहीं, 25 और 26 जुन को पानी का दूरुपयोग ना करने की सला भी OCW द्वारा दी गई है यह शड्यां चा अंतरगर नागपूर शहरातील लकडगांश, आसी नगर, सत्रंजी पुरा आणी नेहरो नगर जोन यहा जोन मदिल पानी पुरोटा रभावित राणार आए तरी यह चारे जोन मदिल नागरिगाननी पाने ची साट्रण पुरन ठेवावी नागपूर जिले में बुधवार का दिन टीका करन के मामले में बड़ा उत्सा पुर्वक रहा पुरे जिले में 23 जुन को 45,000 नागरिकों ने टीका लगवाने की जानकारे सामने आई है जिसमें शहर में 23,703 तो ग्रामिन परिसर में 18,008 लोगों ने कोरोना का टीका लगवाया है कोरोना से बचाओ के लिए नागपूर में अब 18 प्लस का टीका करन 106 केंदर पर शुरू हो चुका है जिसको लेकर उत्साह काफी है बुधवार 23 जून को नागपूर जिले में 42,000 लोगों ने टीका लगाने का रिकॉर्ड कायम किया है बुधवार दिन भर नागपूर ग्रामिन में 18,008 तो शहर में 22,211 लोगों ने कोरोना का टीका लगवाया गौर तलब है कि इन दिनों ग्रामिन में 23 प्राथमिक केंद्र, 10 ग्रामिन अस्पताल, 2 उपजला अस्पताल में तो शहर में 106 केंद्र टीका करण उपलब्ध है एक ही दिन में इतने बड़े पैमाने पर टीका करण नागपूर के लिए रहत की बात है नागपूर महानगरपालिका के द्वारा आज 18 प्लस के वैक्शिनेशन के शुरुआत हुई और जैसी अपिक्षा थी बड़ी आतुरता से नौजवान वैक्शिनेशन की रहा देख रहे थे उसी प्रकार का इस फुर्त प्रतिसाथ सभी वैक्शिनेशन सेंटर पर देखने को मिला महानगरपालिका के 106 वैक्शिनेशन सेंटर के माध्यम से नागपूर महानगर में आज 23,708 लोगों ने वैक्शिनेशन लिया और संपुर्ण जिले में 40,000 प्लस का वैक्शिनेशन हुआ यह अपने आप में नागपूर शहर और नागपूर जिला मिला करके एक रिकॉर्ड है अप इच्छा है कि आज पहला दिन था आने वाले समय में नोजवान इसी प्रकार का इस फुर्द प्रतिशार और देगे ऐसा विश्वास है और अहां एक बात का मैं विशेश उलेक करना चाहूँगा कि इतनी बड़ी संख्या में वैक्शिनेशन होने के बावजूर किसी प्रकार की भगदर नहीं थी फीड नहीं थी बड़ी सहजिता से डिसिप्लीन में अनुशाषित तरीके से पुरा का पुरा वैक्शिनेशन संपन हुआ जिउस्टापूर्णी मां के दिन वड़ सावित्री व्रत पूजन करने की भी परमपरा है ये पर्वा मुख्य रूप से गुजराथ महराष्टा गौवा समय दक्षिन भारत के कई इलागों में मनाया जाता है इस वरत को शादी शुदा महिलाय अपने पती की लंबी उमर के लिए रखती है और वट यानि बर्गत के पेड़ का पूजन करती है नागपुर में भी सुहागन महिलाय बर्गत के पेड़ का पूजन कर अपने पती की दिर्गायू के लिए कामना करती नजर आई झाल झाल वक्त हो चला एक ब्रेक का, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद कहते हैं, जब प्रोफेशनल लाइफ रंग लाती है तो परस्नल लाइफ थोड़ी फीकी पड़ जाती है गलत, बस बैलन्स ज़रूरी है जैसे एक्स्टर लाल और एक्स्टर तेज एक ही चिली पाउडर में हो सकते हैं नाच्रल रेड और तीखे पन का पॉफेक्ट बैलन्स है सुरुची तेजा लाल चिली पाउडर खाने में हो रूची तो घर लाएए सुरुची ब्रेक के बाद आपका स्वागत है नागपुर सहिद पुरे महराष्ट में OBC आरक्षन के मुद्दे पर 26 जून को भारतिय जनता पार्टी द्वरत चक्का जाम आंदोलन किया जाएगा जिसकी जानकारी भारतिय जनता पार्टी की नेता वपुरुव वित्तमंत्री सुधिर मुनगंटिवार ने देते हुए राज्जा सरकार पर निशाना साधा है यही नहीं सुधिर मुनगंटिवार ने OBC समाज के लोगों से भी इस आंदोलन में शामिल होने का आभान किया सभी OBC संगटना नहीं सभी राजनितिक पार्टी के OBC नेता यह आंदोलन में सामिल हो अगर वो चाहते हैं कि भारतिय जन्दा पार्टी के जहंड़े के साथ उन्हें अगर जी है कुछ रियक्शन आ सकती है तो उनके लिया हम अगर 17 जी का बंदोबस करेंगे जिस पे कोई भारतिय जन्दा पार्टी का जहंड़ा नहीं रहेगा यह राजनितिक आरक्षन सरकार के गलतियों का नतीजा है कि सुप्रिम कोर्ट ने बड़े सपश्टर रूप से कहा सुप्रिम कोर्ट ने कहा कि यार क्या पंद्रा-पंद्रा महिना आप तारिक पे तारिक लेतो अभी नीन खुगी फिर भी सुप्रिम कोर्ट ने यह नहीं कहा कि आरक्षन अब कभी नहीं होगा वो कहा हम आरक्षन देने को त्यार है तीन बाते ध्यान में रखना एक तुरं जो आरक्षन आपको देना है वो दीजिए सिर्फ पचास प्रतिशत के उपर यह आरक्षन नहीं होना चाहिए सब मिगाता अनुसुचित जाती का अनुसुचित जमाती का परोबी से यह पचास प्रतिशत के उपर नहीं होना चाहिए सुप्रिम कुर्ट ने कहा है और आप जी पस्टबाद कही कि हम जो एक पद होता है जैसे नगर पंचायत का अद्देख्ष है जिगापरशद का अद्देख्ष है उसके आरक्षन को हम धक्का नहीं लगा है हम सिर्फ यह जो सदश्यों का आरक्षन है इस आरक्षन के बारे में हम कह रहें कि आप डाटा लाई है क्यों दिया इन्होंने उस रिजल्ट में उन्होंने कोई जिग्र के कुछ जिगों की इंफर्मेशन भी दी कि जैसे वाशी मैं वाशी में जिगापरशद में 5.76 एक्सिड़ जो 50% से ज्यादा होता है जिगापरशद में बंडारा में जिगापरशद में 1.92 है अकोजा में 8.49 है तो यह सुप्रिम कोट ने अपने निकाग में बड़े स्पश्टर रूप से कहा है यह सारा अरेक्शन पचास प्रतिशित के उपपर होता है इस बारे में इस बारे में विधान सभा में मैंने खुद बड़े विश्टूत रूप से सरकार को यह कहा था कि राज्ज सरकार 32 रुपे के आसपास इसमें टैक्स गेती है राज्ज सरकार और केंडर के टैक्स में 42 परसंट राज्ज को मिलता है तो हमने राज्ज से कहा कि आप इसमें 10 रुपे कम करिये और हम सब मिलकर केंडर के पास जाएंगे कि आप भी उसमें कम करिए मगर आप एक बात इस विशे पे जनता को गुमरा किया जा रहा है पहली बात कि पेट्रोल डीजल के भाव बढ़ने का पहला कारण कि मनमोहन सिंग के सरकार ने 2010 को इसको डी कंट्रोल किया फिर 2013 को डी कंट्रोल पेट्रोल का किया डीजल का किया 2010 में पेट्रोल को डी कंट्रोल किया 2013 में डी कंट्रोल डीजल का हुआ हमने फिर और एक मांग हमने कही जिसको महाराष्ट्रे सरकार अभी भी साथ अगर देती है तो इसके भाव कम हो सकते है वो है कि पेट्रोल डीजल ये GST में लाना चाहिए अगर पेट्रोल डीजल GST में आता है तो राज्या सरकार का जो आज 32 रुपे टैक्स राज्या सरकार लेती है पेट्रोल पे 26 प्रतिशत टैक्स और उसमें फिर और 9 रुपे ये इंटिग्रेटेड प्लैन के लिए लिए गए है तो हम तो बार-बार राज्या सरकार को कह रहे है मगर ये राज्या सरकार की एक नई आदत है कि आगी आंगावर कि ढखागी केंद्रावर ये इन्होंने एक नई आदत लगाई है कि हमारा कोई करतव्य नहीं है और इसलिए इस अधिवेशन में मैं वही माँग करने वागा हूँ कि पहले तो आपके क्या करतव्य है इसकी एक स्वेथ पत्री का निका गिये कि राज्य के क्या करतव्य है oxygen cylinder नहीं मिला समविदान में हमारे राज्य की कि राज्य पे जो जिम्मेदारिये से 66 काम है आरोग्य उसमें आता है इंजेक्शन नहीं भी गए केंदर सरकार कुछ भी हुआ तो केंदर सरकार तो मुझे तो गता है कि जब तक ये अपने पैरों पे खड़े होने की क्षमता इनकी अगर नहीं है तब तक केंदर को कहें कि हमारे महाराष्टे को भी केंदर शाशीत कर दें कि सब काम तो हमको तो कुछ करना ही नहीं है तो मुझे ज़कता है कि पेट्रोल डिजल के भाव कम हो सकते हैं GST में डागा जाए, महाराष्टर उसको परमिशन दे और अब GST के इस कमिटी में सनमानी अजित पवर की नियुकती की है तो मैं तो उस दिन से देख रहा हूँ नियुकती हो गई चंदरपूर जिले के चीमूर तहसिल के पलस गाओ में इंदीनों बाग का आतंग देखा जा रहा है जहां बाग के हमले में गाव वासी और उसको पकड़ने आया एक जवान घायल हो गया है जबकि बाग के गाव में खुले आम घुमने के वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया है ताड़ोबा अंधारी वैगर प्रकलप अंतरगत चीमूर तहसिल के एक बाग ने ग्रामस तनागरी के ओपर हमला कर दिया जिससे वो गंबिर रुप से घायल हो जाने की जानकर ही सामने आई है जबकि बाग को पकड़ने आये जवानों में एक जवान पर भी बाग ने हमला कर उसे गंबिर जखमी कर दिया इन दिनों गाव में खुले आम बाग घुमते हुए दिखाई दे रहा है जिसके कारण गाव वासी दहशत में दिखाई दे रहे है जखमी ग्रामस का नाम चरंदाज बंसोड और जखमी जवान का नाम सुनिल गजलवार है चंदरपुल जिले में ताडोबा जंगल के समिब के गाव में हमेशा इस तरह के नजारे देखे जाते हैं जबकि जंगली जानवरों के हमले की घटना अब यहां बढ़ते जा रही है तो दोपर के प्राइम टैम में अभी इतना ही आप से फिर मुलाकात होगी तब तक बने रहे हैं विके बिन दियूस के साथ नमाशकार झाल झाल